Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक DIY hair oil share कर रही हूँ, जो बालों को जड़ों से काला भी बनाएगा, उसके साथ साथ झड़ने से भी तुरंत ही रोकेगा, लंबा घना और मजबूत बनाएगा। बहुत ही सिंपल चीज़ें ली हैं और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। खास करके जिन्हें प्री मेच्योर ग्रे हेयर की समस्या है उन पर ये चीज़ें बहुत ही जल्दी असर करती है। पर अगर ज़्यादा बाल सफ़ेद है, एज बड़ी है तो टाइम लगेगा, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं। ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं हम इस ऑयल को कैसे बनाएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये तीन चीज़ें ली है, जो कि है आंवला, अरीठा, शिकाकाई। तीनों की क्वांटिटी लगभग सेम ही लें, थोड़ा सा कम ज़्यादा भी हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीनों ही चीज़ें बालों के लिए अमेजिंग है। अरीठा में जो बीज होता है उसे निकाल लेंगे और फिर हम इन तीनों को डालेंगे एक लोहे की कढ़ाई में। ठीक है, लोहे की कढ़ाई में डालने के बाद हम डालेंगे इसमें एक गिलास भर के पानी और इसे ढककर 24 आवर्स या ओवरनाइट ज़रूर रखें बेस्ट रिजल्ट्स के लिए। ठीक है, मैंने इसे 24 आवर्स रखा था। उसके बाद हमें इसे ग्राइंड करना है। तो मैं पहले थोड़ा सा पानी निकाल दूंगी, नहीं तो ग्राइंड करने में प्रॉब्लम होगा। थोड़ा सा दरदरा भी ग्राइंड हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल बारीक ग्राइंड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैंने इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। अब ये पानी भी हमें फेंकना नहीं है, ये अमेजिंग पानी है। तो हम इस पानी में ही ये इस ग्राइंड किए हुए मटेरियल को डाल देंगे। उसके बाद हम इसे रखेंगे गैस पर और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। हम इसमें कुछ चीज़ें और भी मिलाएंगे, तो प्लीज़ वीडियो को अच्छी तरह से पूरा वॉच कर देखें। और अगर वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें, एक लाइक करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें bell button के साथ। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या करेंगे। पहले हमें इस पानी को अच्छी तरह से बॉईल करना है जब तक जो ऊपर झाग है वो हट जाए, क्योंकि जो अरीठा की वजह से झाग आई है वो हमें पहले हटानी है। उसके बाद हमें ऑयल डालना है। यहाँ पर मैं यही रिकमेंड करूँगी कि musturd oil का यूज़ करें, क्योंकि जब भी बालों को खास करके काला करने की बात हो तो mustard oil is the best oil. ठीक है, पुराने ज़माने में यही ऑयल यूज़ किया जाता था और लंबे समय तक बालों, बाल काले, घने, लंबे और मजबूत रहते थे। लगभग एक बड़ा कप हमें डालना है यहाँ पर musturd oil का। उसके बाद हमें इसे पकाना है। पानी जब तक पूरी तरह से पक ख़त्म हो जाएगा और ऑयल सेपरेट हो जाएगा तब तक। ठीक है, जब ये लगभग पकने को आए तो हम 2 से 3 मिनट पहले इसमें डालेंगे heena. Heena न ही सिर्फ बालों को कलर करती है बल्कि बालों को कंडीशनिंग करती है, बालों को झड़ने से भी रोकती है। ठीक है, लगभग 2 चम्मच मैंने इसमें डाला है हीना के। अगर आपको पसंद ना हो तो आप नहीं भी डालेंगे तो ये तीनों भी चीज़ें बहुत ही अमेजिंग है, आंवला, अरीठा, शिकाकाई। पर मैंने यहाँ पर 2 चम्मच हीना के ऐड किए हैं। उसके बाद इसे इस तरह से हम चेक करेंगे जब पूरा ऑयल ऊपर आ जाएगा। ठीक है, हम गैस को बंद करेंगे और इसे गरम-गरम बिल्कुल भी आपको ढकना नहीं है, नहीं तो ऑयल ख़राब हो जाएगा। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो इसे ढककर ओवरनाइट रखें बेस्ट रिज़ल्ट के लिए। ओवरनाइट रखने के बाद ही इसे छानें। मैं इसे कपड़े की मदद से छान रही हूँ, आप चाहें तो छन्नी की मदद से भी छान सकते हैं। इस तरह अच्छी तरह से छानने के बाद ये हमारा ऑयल बिल्कुल भी रेडी है। ये आयुर्वेदिक तरीका है बिल्कुल ऑयल बनाने का, ठीक है। तो इस ऑयल को ज़रूर बनाएं, वीक में दो से तीन बार आराम से इस ऑयल से आप अपने बालों पर मसाज कर सकते हैं। और इस ऑयल को बनाने के बाद मुझे ज़रूर बताएं इसका रिज़ल्ट आपको क्या मिला। Thanks for watching. चलिए फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय।